हे गाइस, देखो एक छोटी सी कंपनी है जहाँ पर अगर देखो कोई छोटी कंपनी है, कोई बहुत बड़ा फंड डालता है तो पक्का वो स्टॉक बहुत तेज़ भागना शुरू कर देता है। और पिछले लगभग कुछ महीनों से ये स्टॉक्स ने हज़ारों परसेंट का रिटर्न दे रखा है, लेकिन आज के डेट में भी इस प्राइस पर भी वो स्टॉक को खरीदा जा रहा है। मतलब छोटी सी IT IT company है और फॉरेन वाले पूरे भर भर के पैसा लगा रहे हैं, भर भर के। यहाँ पर देखिएगा तो प्रमोटर्स के पास 74 75 जाने दीजिए, प्रमोटर्स के पास जो भी है ठीक है। प्रमोटर्स के पास पहले थोड़ी कम थी, फिर बढ़ाया यहाँ पर, फिर यहाँ पर भी बढ़ाया और आज के डेट में यहाँ पर भी इन्होंने बढ़ाया। तो जाने दो फॉरेन वाले की, सॉरी प्रमोटर्स की बात छोड़ते हैं, फॉरेन वाले की बात कर लीजिए। पहले इनके पास माल तीन परसेंट था, अब उन्होंने बेच दिया और बेचने के बाद यहाँ पर लास्ट इनके पास कितना हो चुका था, सेवन पॉइंट टू परसेंट। इन्होंने जो भी था इनके पास मोर देन थ्री परसेंट हिस्सेदारी थी, सारा बेच दिया, सब कुछ बेच दिया। यहाँ पर देख लीजिए कब बेचा इन्होंने भाई, सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में इन्होंने सब कुछ बेच दिया। अब उसके बाद से अभी देख लीजिए तो भाई मोर देन फोर परसेंट खरीदा है इन्होंने, मतलब समझ रहे हो कुछ। यहाँ पर देखिए इनके पास मैक्सिमम था ही पहले थ्री परसेंट, भाई मतलब जितना बेचा नहीं उससे दुगना तिगना और खरीद लिया इन्होंने। देखो देख रहे हो किस कदर फॉरेन वाले यहाँ पर माल खरीद रहे हैं। उसके बाद पब्लिक के पास, पब्लिक के पास पहले बाईस परसेंट था, फिर चौबीस परसेंट था, आज के डेट में देखो केवल इक्कीस परसेंट है। मतलब पब्लिक से माल खरीदा गया है, ना कि पब्लिक को माल बेचा गया है। यहाँ पर आईटी सेक्टर की छोटी कंपनी है, बड़ी कंपनी बिल्कुल नहीं है। एक मिनट, इस कंपनी का एक बार ग्लोबल प्रेजेंस देख लो। ग्लोबल प्रेजेंस मतलब ये केवल इंडिया में ही काम नहीं करती कंपनी, पूरे वर्ल्ड में काम करती है, पूरे वर्ल्ड में काम करती है। यहाँ पर बताया जा रहा 66 प्लस कंट्री में कंपनी फैली हुई है। कितना? 66 प्लस, भाई एक दो नहीं बहुत सारे। यहाँ पर रेवेन्यू देख लीजिए, इंडिया से 14 परसेंट का रेवेन्यू ये जनरेट करते हैं, 14 परसेंट का। भाई 46 से भी ज़्यादा गवर्नमेंट तो इनके क्लाइंट हैं, पूरा अराउंड में आपको बताया जा रहा है, जहाँ जहाँ पूरे पूरे कंट्री में। मतलब बताइए जहाँ पर गए हैं उनका देखो, इसको क्या बोलते हैं, घर का जो हेड होता है ना उसको कर्ता बोलते हैं, देश का जो हेड होता है ना, मतलब जो बड़े बड़े होते हैं उसको पॉलिटिशियन बोलते हैं भाई। अब इनको इन्होंने देख लीजिए किसी को नहीं छोड़ा, बड़े बड़े लोगों को, मतलब जिस देश में जा रहे हैं लोगों की बात तो छोड़ो, वहाँ के जो बड़े बड़े लोग हैं उनसे छोड़ो भाई, गवर्नमेंट से ही डायरेक्ट डील कर ले रहे हैं ये लोग, है कि नहीं है? बोल रहे हैं गवर्नमेंट को भी अपना प्लान बेच कर आएंगे। यहाँ पर देखिए, उसके साथ साथ यहाँ पर आपको बताया जा रहा है एटी सिक्स परसेंट ये लोग जो पैसा कमाते हैं ना, रेवेन्यू जनरेट करते हैं, वो इंटरनेशनल कंट्री से होता है, मतलब पूरा ग्लोबल मार्केट से ये पैसा कमाते हैं ये लोग। और इनके पास एक्सपीरियंस आपको बताया जा रहा सोलह साल का है। कहाँ कहाँ पर ये लोग काम करते, यहाँ पर नाम भी उन्होंने बता रखा है, आप चाहो तो टाइम निकाल के आप पढ़ सकते हो। यहाँ पर कंपनी अपना बिजनेस मॉडल भी बताने के लिए तैयार है। आप इसको, आप इसको भी देख सकते हो, फाइनेंशियल कैपिटल क्या है, मैन्युफैक्चरिंग कैपिटल क्या है, या इंटेलेक्चुअल कैपिटल आपको देखने को मिलेगा, ह्यूमन कैपिटल आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है आप यहाँ पर कंपनी के बारे में डिट्टो जान सकते हो। कंपनी यहाँ पर खुद ही बोल रही है कि भाई हम जीरो डेट कंपनी है।
सारी चीज़ें तो आपको बताया जा रहा है, जीरो डेट कंपनी है, कैश एंड यहाँ पर बैंक बैलेंस आपको बताया जा रहा है टू सेवेंटी सेवन करोड़, वो भी यहाँ पर बताया जा रहा। ई बीटा भी आपको बताया जा रहा है, पैट भी आपको बताया जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया। ई बीटा जो आपको बताया जा रहा है इसको होता है earning before interest tax depreciation amortisation, इस तरीके से होता है। वो हो सकता है थोड़ा मिस्टेक हो जाए, लेकिन वो भी आपको बताया जा रहा है। फोर्टी करोड़ रेवेन्यू भी वहाँ पर देख लीजिए, सारी चीज़ें आपको बताया जा रहा है यहाँ पर। कंपनी अच्छा खासा ऑर्डर भी रिसीव कर रही है, अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने में भी कंपनी ने मतलब आ, मतलब कोई भी कसर यहाँ पर नहीं छोड़ा है और नए नए क्लाइंट को जोड़ रहे हैं ये लोग। तो जब भी नए क्लाइंट मिलते हैं तो ये कंपनी के लिए अच्छी खबर होती है, क्योंकि इनको पता चल जाता है कि भाई अब जो है एक्स्ट्रा रेवेन्यू यहाँ पर आने वाला है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं बताने के लिए यहाँ पर। कंपनी का नाम यहाँ पर आपको बताया जाएगा BLS International, eighteen percent भागा है। जैसे यहाँ पर नोमुरा ने खरीदा one point one million share, इस प्राइस में भी ये लोग खरीद रहे हैं। देखिए इस प्राइस मतलब डेट भी आपको बताया जा रहा है, देख लीजिए। तो आज के डेट में स्टॉक इतना ज़्यादा भाग चुका है, लेकिन फिर भी ये लोग खरीद रहे हैं, नहीं छोड़ रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों का मानना है कि मार्केट ओवर वैल्यूड है, बहुत सारे लोगों का मानना है कि मार्केट अंडर वैल्यूड है। आपको बीच में फंसा के रख देंगे ये लोग। जब बाजार भाग जाएगा तो लोग बोलेंगे मैंने बोला था ना अंडर वैल्यूड है, जब बाजार नीचे चला जाएगा तो बोलेंगे बोला मैंने बोला था ना कि नीचे जाने वाला बाजार ओवर वैल्यूड है करके। इस बीच में आप मत पड़िए, आप खुद के ऊपर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस दिखाइए और दुनियादारी का छोड़िए। आप एक बार खुद से देखिए, हाँ भाई मैं रिस्क लेने के लिए तैयार हूँ, इतना तो मैं रिस्क ले ही सकता हूँ। मैं ये नहीं बोलूँ सारा पैसा लगा दो, थोड़ा बहुत कोशिश कीजिए, एक बार खुद भी कंपनी के बारे में पूरा जान लीजिए। ये रहा आपके सामने, और इसका पी आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर 95 है। तो केवल पी देखने से काम नहीं चलता, कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी देखना चाहिए। केवल पी से काम नहीं होता। आप अडानी गैस का पी देख लो एक बार, है कि नहीं है? तो हर बार पी देखकर आप एक कदम पीछे मत होइएगा। और ये देखिए आज के डेट में तो भागा है, इसका हाई जो था कुछ और ही था। आज के डेट में टू सेवेंटी रुपीज़ का हाई था। अभी पिछले एक महीने में देखिएगा तो स्टॉक गिरा हुआ भी था। देखिए स्टॉक कितना गिरा हुआ था, सात परसेंट, ऊपर से तो दस परसेंट, लोग डरे हुए भी थे। पिछले एक छः महीने में देखो डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न, एक साल में भी डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न, पाँच साल में नीचे से देखिएगा, नीचे से जब से ये स्टॉक गिरा है तब से इसने one thousand six hundred percent से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दे रखा है। तो ये आईटी सेक्टर का छोटा स्टॉक है, तो देखो छोटे स्टॉक्स को कभी भी लंबे समय के लिए खरीदा करो। देखो पहले जब ये स्टॉक आया था तो कितना गिर चुका था, एटी एट परसेंट गिर चुका था, उसके बाद बड़ा रिटर्न निकाल के दिया। तो और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं है तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।